देखिए, व्यापारी वर्ग को माँ लक्ष्मी की पूजन अपने स्थान पर, यानी कि अपने ऑफिस में, अपने शॉप पर, अपने फैक्ट्री में अवश्य करनी चाहिए। और जहां तक हो सके उन उन्हें एक अच्छे पंडित विद्वान ज्योतिषाचार्य के सानिध्य में पूजा करनी चाहिए और उनको एक चांदी का ठोस हाथी, कौड़ियां, जो पीली कौड़ी होती है, ये माँ लक्ष्मी इनसे बहुत प्रसन्न होती है। इसके अलावा मंगल कलश और सात मुखी दीपक, उसके अलावा रंगोली और कुछ छोटे दीपक तेल के और एक घी का दीपक भी उस दिन माँ लक्ष्मी की पूजन में उनको रखना चाहिए। साथ में व्यापारियों को गोमती चक्र भी पूजा में रखने चाहिए और उन्हें अपने स्थान पर विधिवत पूजा करनी चाहिए। और जब आप लक्ष्मी का पूजा करते हैं या लक्ष्मी पूजन करते हैं, उस समय आप माँ लक्ष्मी से यह प्रार्थना करें कि ये जो हमारा व्यापार है उसमें आप स्थायी रूप से निवास करें और हमें आशीर्वाद प्रदान करें। और उनको इस बात का विशेष ध्यान रखना चाहिए कि लक्ष्मी पूजन के साथ अपने कर्मचारियों का कभी दिल नहीं दुखाएं, जहां तक हो सके उनकी सहायता करें। अगर आप किसी की सहायता करते हैं और किसी का दिल नहीं दुखाते हैं तो मां लक्ष्मी बहुत प्रसन्न होती है। और उस दिन आप हो सके तो पुरुष सूक्त, श्री सूक्त का पाठ करें, अष्ट लक्ष्मी स्तोत्र का पाठ करें और मां लक्ष्मी जी की आरती करें और मां लक्ष्मी से ये प्रार्थना करें कि हमारे इस प्रतिष्ठान में, व्यवसाय में आप चिरस्थायी रूप से विराजमान रहें और हमारा मार्ग प्रशस्त करें, हमें आशीर्वाद प्रदान करें। तो मां लक्ष्मी प्रसन्न होती है, क्योंकि मां लक्ष्मी की पूजा में आप विष्णु भगवान को जरूर बुलाएं, यानी श्री हरि नारायण को भी आप बुलाएं। और ओम नमो भगवते वासुदेवाय का जो मंत्र रमेश जी भाई साहब ने बताया, उस मंत्र का साथ में जाप करें।
जी।
और इसके लिए सबसे उत्तम बात है कि आप जब मां लक्ष्मी का पूजन करें उस समय आप अपने परिवार को जरूर शामिल करें, क्योंकि जब आप पूजा करते हैं तो आपके साथ में आपकी गृह लक्ष्मी भी जरूर होनी चाहिए।
व्यापारियों के लिए विशेष तौर पर महाराज जी ने बताया कि किस प्रकार से, अनिल जी ने बताया कि किस प्रकार से जो उनको पूजा करनी चाहिए, अपने प्रतिष्ठानों में पूजा होनी चाहिए, आ, आ, पूरे परिवार को बुलाकर साथ में पूजा करनी चाहिए, अपने आप में बेहद महत्वपूर्ण। अब अंकित जी, मैं आपका रुख करूंगा। डॉक्टर अंकित त्यागी ज्योतिषाचार्य हमारे साथ लगातार बने हुए हैं। अंकित जी, पूजा पाठ की हम बात लगातार कर रहे हैं, खरीदारी की भी थोड़ी बात कर लेते हैं, क्योंकि हमने धनतेरस के पावन पर्व पे जमकर खरीदारी लोग करते हैं, सोने चांदी इत्यादि की खरीदारी होती है, लोग झाड़ू लेकर आते हैं। इसके बारे में भी अगर कुछ बताना चाहें तो ज़रूर आप बता दीजिएगा। लेकिन दीपावली के पावन अवसर पर क्या खरीदना चाहिए, खरीदारी का क्या महत्व होता है, क्योंकि आमतौर पर देखते हैं कि लोग गणेश लक्ष्मी बने हुए चांदी के सिक्के इत्यादि खरीदना पसंद करते हैं दीपावली के अवसर पर। अंकित त्यागी जी।
सर्वप्रथम तो खरीदारी की जो शुरुआत है वो धनतेरस से हो जाती है।
जी।
धनतेरस वाले दिन बर्तन खरीदते हैं, सोने चांदी के सिक्के, बहुत सारी चीज़ें, अन्य चीज़ें खरीदते हैं।
हम्म। जी।
एक चीज़ मैं सबसे पहले यहाँ बता देना चाहता हूँ सभी दर्शकों को कि जो भी सामग्री आप धनतेरस से लेकर के दीपावली तक खरीदते हैं उसका नित्य पूजन करें।
जी। जी। हम्म।
विशेष रूप से दीपावली वाले दिन उसका पूजन करें और वो सामग्री आप दीपावली के बाद ही इस्तेमाल करें। कोशिश करें, प्रयास करें कि उससे पहले आप उसको अपने यूज़ में न लाएं, उसको इस्तेमाल न करें। दीपावली के दिन विशेष रूप से आप दो झाड़ू जरूर खरीद लें। दो झाड़ू लेकर के आएं, विधिवत रूप से माँ लक्ष्मी के सामने उनको रख करके अक्षत के साथ, रोली के साथ पूजा करें। माँ लक्ष्मी से प्रार्थना करें कि हमारे घर में आपका स्थायी वास हो। उसमें से एक झाड़ू आप अपने घर रख लें। कहीं भी ऐसे स्थान पर झाड़ू रखा करें जहां किसी की नज़र ना पड़े, कोई बाहर से आए। और दूसरी जो झाड़ू है, आप पास के किसी भी, अगर माँ लक्ष्मी का मंदिर है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो किसी भी मंदिर में दान अवश्य कर दें। उससे हमेशा आपके घर में माँ लक्ष्मी का वास बना रहेगा। अगर कर्जे हैं तो उससे मुक्ति मिल जाएगी, अगर किसी संकट से आप गुजर रहे हैं तो उससे भी आपको मुक्ति मिल जाएगी। दूसरी चीज़, जो भी खरीदारी आप करते हैं वो शुभ मुहूर्त में ही करें। सारे शुभ मुहूर्त अवेलेबल होते हैं आजकल, आप शुभ मुहूर्त में ही खरीदारी करें और उसको बाद में आप प्रयास करें कि उसके बाद यूज़ करें।
जी, जाहिर तौर पर आपने बताया और आपने जब शुरुआत की थी तो आपने बताया कि किस प्रकार से दान का भी महत्व होता है। लोगों में दान करिए ज़्यादा से ज़्यादा, क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा दान करेंगे तो जाहिर तौर पर आपको तमाम ईश्वरीय कृपा प्राप्त होगी। अपने आप में बड़ी महत्वपूर्ण चीज़ आपने शुरुआत में ही बताई और इस बार भी आपने जो व्याख्यान किया है वो जाहिर तौर पर बहुत ज़्यादा सुंदर। हनुमान मिश्रा जी का मैं रुख कर लेता हूँ, ज्योतिषाचार्य हनुमान जी, स्वास्तिक का क्या महत्व होता है? क्योंकि मैं देखता हूँ, बचपन से देखता चला आया हूँ, दीपावली का पावन पर्व हो या कोई भी पूजा पाठ इत्यादि होता है, स्वास्तिक जरूर बनाया जाता है। इसको सही से बनाना क्या बहुत महत्वपूर्ण और स्वास्तिक का क्या महत्व है, स्वास्तिक क्या भूमिका है पूजा पाठ इत्यादि में, मैं चाहूंगा इस पर भी आप प्रकाश डाल दें, क्योंकि दीवारों पर हम लोग बनाते हैं स्वास्तिक।
जी स्वास्तिक संक्षेप में कहें तो ये शुभता का द्योतक है और प्रत्येक ऐसा शुभ कर्म जो निर्बाध रूप से चले उसमें गणपति जी और स्वास्तिक ये कॉमन चीजें होती हैं।
महाराज, जी। हम्म। हम्म। जी।
बाकी मुख्य देवी देवता बदलते रहते हैं लेकिन ये हमेशा रहते हैं। तो सीधे शब्दों में ये शुभता का द्योतक है। और हाँ, इसका सही से बनना, सही ढंग से बनाना बहुत जरूरी है।
बिल्कुल।
अगर ये गलत तरीके से बनाया जाता है तो इसके नुकसान भी होते हैं। और ये सहज सी बात है कि जो चीज़ आपको ना आती हो उसे नहीं करना चाहिए। सपोज करिए उदाहरण के लिए आपको वाहन चलाना नहीं आता और आप वाहन चलाते हैं तो दुर्घटना हो सकती है।
बिल्कुल।
मंत्र जपना नहीं आता, मंत्र जपते हैं तो अर्थ का अनर्थ निकला निकलता है और उसका दुष्प्रभाव आपको भुगतना पड़ता है। इसी तरह स्वास्तिक भी सही बनना चाहिए, क्योंकि आपका सवाल छोटा है इसलिए इसको इतने में ही हम समेटना चाहेंगे कि ये शुभता का प्रतीक है, शुभता का द्योतक है।
जी। ठीक है, बहुत आभार आपका।
जी।
रमेश भोजरा द्विवेदी जी भी लगातार बने हुए हैं। रमेश जी, मैं आपसे समझना चाहूंगा, क्योंकि देखिए तमाम विषयों पर हम बात करने का प्रयास कर रहे हैं। अब ऐसे में जब दीपावली की पूजा होती है तो हम दीपावली की पूजा से पहले मूर्तियां इत्यादि खरीद कर लेकर आते हैं। गणेश भगवान की मिट्टी की मूर्ति लेकर आते हैं, माँ महालक्ष्मी की मिट्टी की मूर्तियां आजकल बाजारों में बहुत ज़्यादा बिकती हैं, लंबे समय से बिकती चली आई। इनफैक्ट उसको हम लाते हैं, पूजा पाठ करते हैं। पूजा पाठ के बाद में इन मूर्तियों का क्या करना चाहिए? क्योंकि बहुत सारे लोग होते हैं इसको पेड़ों के नीचे जाकर रखाते हैं, कहीं ले जाकर इसको नदी में प्रवाहित कर देते हैं या लंबे समय तक रखे रहते हैं अपने घरों में। क्या होना चाहिए, इससे जुड़ी क्या जानकारी आप साझा करना चाहेंगे रमेश भोजरा द्विवेदी जी?
निश्चित रूप से देखिए, पूजा में जो मूर्तियां ग्राह्य है उनके बारे में शास्त्रों में चिंतन किया हुआ है।
हम्म। जी।
ऐसे ही किसी मूर्ति का पूजन करने से पूजन का फल प्राप्त नहीं होता है।
हम्म। जी।
जैसे आजकल जिस तरह की मूर्तियां आ रही है, फाइबर की मूर्तियां आ रही है, प्लास्टर ऑफ पेरिस की मूर्तियां आ रही है, तरह तरह की मूर्तियां आ रही है।
हम्म। जी।
तो मूर्तियां जो है सर्वप्रथम तो किस प्रकार की मूर्तियां होनी चाहिए इस बारे में शास्त्रों में विधान है, कितने साइज की होनी चाहिए उसके बारे में भी शास्त्रों में विधान मिलता है कि एक गृहस्थ व्यक्ति को अंगुष्ठ के आकार जितनी ही मूर्ति का पूजन करना चाहिए।
हम्म। हम्म।
और दूसरी मूर्तियों का पूजन सन्यासियों के लिए या मंदिर में कहा गया है, और उसमें भी अगर पत्थर की मूर्ति मिल जाए तो बहुत है, अच्छा रहता है, क्योंकि पत्थर में अग्नि गर्भ है, गर्भ में अग्नि समाहित है, उसमें ऊर्जा है, तो उसकी मूर्ति अगर मिल जाती है तो उपयुक्त है।
हम्म।
या सोना या चांदी जो पूजा में पवित्र धातुएं मानी गई है, तांबे की मूर्ति का भी विधान मिलता है।
हम्म।
और एल्यूमिनियम या इस प्रकार की जो धातुएं हैं उनकी मूर्ति का पूजन सर्वथा निषिद्ध है।
हम्म।
मिट्टी की मूर्ति जिसे पार्थिव मूर्ति कहते हैं उसका पूजन किया जा सकता है, परंतु वो पूजन करने के पश्चात उस मूर्ति का किसी प्रकार से अनादर नहीं हो, क्योंकि आपने उस मूर्ति में प्राण की प्रतिष्ठा की है, आपने उसमें मूर्ति में लक्ष्मी का आह्वान किया है, गणेश का आह्वान किया है, स्थापित देवता का आह्वान किया है, तो निश्चित रूप से वर्ष पर्यंत आप उस मूर्ति को अपने उसमें पूजा के स्थान में रखें।
हम्म। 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 जी। हम्म।
अगर तस्वीर है तो पूजा के स्थान में रखें। और मूर्ति, मैं आपको ये भी सलाह दूंगा कि मूर्ति जो है प्रति वर्ष बदलना जो है वो उपयुक्त नहीं है।
जी। हम्म।
एक ही मूर्ति आप कई वर्षों से अगर उसकी पूजा करते हैं तो निश्चित रूप से लक्ष्मी की कृपा प्राप्त होती है।
हम्म।
और मूर्ति के बारे में ये भी कहा गया है कि मूर्ति जितनी पुरानी होती है उसका फल उतना ही अधिक होता है, उसमें उतनी ही जागृति, उतनी ही ऊर्जा समाहित होती है।
हम्म।
तो मूर्ति का पूजा के उपरांत किसी प्रकार से उपेक्षा नहीं हो और किसी प्रकार से उसका अनादर नहीं हो, नहीं तो कहीं ना कहीं व्यक्ति पाप का भागी रहता है।
हम्म।
एक बात मैं और बताना चाहूंगा कि पूजा में जो है वो अगर आप लाल रंग के, क्योंकि माता महालक्ष्मी को लाल रंग बहुत प्रिय है, लाल रंग के वस्त्र अगर पहनकर पूजा करते हैं या स्वच्छ वस्त्र पहनकर पूजा करते हैं तो उसका फल अधिक मिलता है।
जी महाराज जी।
कृष्ण वस्त्र या काले वस्त्र या जो पूजा में निषिद्ध वस्त्र है उनको पहनकर पूजा नहीं करें।
हम्म। महाराज जी, मैंने एक चीज़ देखा है, मुझे लगता है आप सभी लोग जितने पैनल पे हमारे साथ मौजूद है, उपस्थित हैं, आप लोग भी इससे सहमत करेंगे कि जैसे जैसे मॉडर्न ज़माना आया है वैसे वैसे लोग पूजा पाठ पर ध्यान कम दे रहे हैं और इस मॉडर्न तरीके से दिवाली और उसके पार्टीज़, इन चीज़ों पर ज़्यादा लोगों का ध्यान रहता है और विशेष तौर पर आयोजन होता है इस, इस चीज़ का, शराब इत्यादि का लोग सेवन कर देते हैं, मांस भी बनता है। कई कई जगहों पर मैंने देखा है कि आप दिवाली के पार्टी के नाम पर आप कुछ भी कर रहे हैं। इस पर मैं ज़रूर चाहूँगा आप लोगों की वन बाय वन टिप्पणी। शुरुआत में अनीश जी आपसे करना चाहूँगा, आप ऐसे लोगों को क्या सुझाव देना चाहेंगे? मॉडर्न युग जाहिर तौर पर आया है, ठीक है, लेकिन जो पूजा पाठ का जो विधि विधान है उससे दूर हटकर लोग पार्टीज पर ज़्यादा ध्यान दे रहे हैं। ऐसे मनीष जी आप क्या सलाह देना चाहेंगे ऐसे तमाम लोगों को? वन बाय वन मैं सभी से इस पर प्रतिक्रिया लूंगा। अनीश जी सबसे पहले आपसे।
देखिए, आपने बहुत अच्छा प्रश्न किया है और आज के समय में ऐसा प्रश्न किया जाना बहुत उचित है।
जी। जी।
जो भी दीपावली के दिन जुआ खेलते हैं, शराब पीते हैं या मांस मदिरा जो भी है उनका सेवन करते हैं, लक्ष्मी उनसे नाराज हो जाती है और अति शीघ्र उनको इस बात का परिणाम भी मिलता है कि किसी न किसी रूप में वह परेशान होते हैं, बीमार होते हैं और उनके घर में कोई न कोई असुविधा जरूर होती है।
जी। हम्म। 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 हम्म।
इन सब चीजों से बचना चाहिए। हमारे धर्म ग्रंथों में, हमारे धर्म शास्त्रों में इसका कहीं पर भी उल्लेख नहीं है और हमें इन सब चीजों का परित्याग करना चाहिए।
हम्म।
कम से कम जो ये दीपावली का पंच दिवसीय महापर्व है उनमें इन सभी चीजों से दूर रहना चाहिए।
अंकित जी आप क्या कहेंगे?
जैसा <clears throat> माफ कीजिएगा, जैसा रमेश भाई साहब जी ने बताया, अनीस भाई साहब जी भी बात कर रहे थे इस विषय पर।
हम्म। जी जी।
सर्वप्रथम तो सनातन में अशुद्ध आहार की कोई जगह न थी, न है, न होगी।
हम्म। नहीं है, बिल्कुल।
हमारे शास्त्रों में, वेदों में, पुराणों में कहीं कोई जगह नहीं है।
जी।
अज्ञानतावश कुछ लोग इस दिन जुआ खेलते हैं, कुछ लोग शराब पीते हैं, जैसा आपने बहुत ज़रूरी प्रश्न था, जैसा भाई साहब ने कहा।
हम्म। हम्म। जी।
कुछ लोग आजकल पार्टीज ऑर्गेनाइज करने लगे हैं, जिसकी मुझे लगता है शायद कोई भी जगह हमारे सनातन धर्म के अंदर नहीं है।
हम्म। हम्म।
इन दिनों में कम से कम, वैसे तो कभी भी हमें अशुद्ध आहार का सेवन नहीं करना चाहिए, चाहे वो दीपावली हो या ना हो, लेकिन फिर भी कम से कम जिस दिन ये पर्व होते हैं, ये 5 दिवसीय 6 दिवसीय जो पर्व है और भी जो हमारे सनातन धर्म में पर्व हैं, इस समय पर किसी भी प्रकार से अशुद्ध आहार का सेवन कभी नहीं होना चाहिए।
बिल्कुल। जी। हम्म।
अगर आप ये सोचते हैं कि आप एक पक्षी को मार करके खा रहे हैं और फिर माँ लक्ष्मी आपके यहाँ निवास करें। हर कण कण में भगवान विराजमान है, माँ लक्ष्मी कण कण में है, हर जीव के अंदर हैं। अगर किसी जीव का कोई अहित होता है और फिर आपको लगता है कि आपके साथ सब अच्छा होगा तो ऐसा बड़ा मुश्किल है। इसलिए ध्यान रहे कि किसी भी जीव को किसी भी रूप से कष्ट ना पहुंचे। दूसरा, जहां तक शराब की बात है, जब आप शराब पीते हैं आपका परिवार टूटता है, आपके लोग टूटते हैं, आपका व्यवहार खत्म होता है। इसलिए ऐसी चीजों से दूर रहें, अपने आप को सात्विक रखें और जीवन में सात्विक रह करके आगे बढ़ें। हमेशा मां लक्ष्मी का साथ मिलेगा, हमेशा प्रभु की कृपा आप पर बनी रहेगी।
सनातन उदारता का प्रतीक है। जब रावण का वध हुआ तो मुझे जहाँ तक लगता है, अगर मैं गलत हूँ तो ज़रूर करेक्ट कर दीजिएगा, आप सभी विद्वान हैं। भगवान राम ने लक्ष्मण जी को भेजा उनसे शिक्षा लेने के लिए, दीक्षा लेने के लिए, अपने आप में एक बहुत बड़ी मिसाल आप कह सकते हैं। साथ ही साथ में अंतिम संस्कार भी मुझे लगता है शायद भगवान राम ने वहाँ किया रावण का, और अंतिम संस्कार के बाद ही वहाँ से वापस लौटे। तो ये करुणा का प्रतीक है, उदारता का प्रतीक है सनातन, और हमको ये चीज़ समझनी चाहिए। हम किसी की हत्या करके उसको खाएं, उसका भक्षण करें, ये कदाचित उचित नहीं है। और जिस भी घर में मांस की एंट्री हुई वहां पर कभी भी भगवत प्राप्ति नहीं हो सकती। ये बात आप लोग समझ लीजिए, क्योंकि ये राक्षसी भोजन है, ये किसी प्रकार से देवता आपके यहाँ पर नहीं आएंगे। अगर आप मांस मछली का सेवन करते हैं, बनाते हैं अपने उसी किचन में, फिर उसी किचन में आप प्रसाद बनाएंगे, तो भूल जाइए कि आपको कभी भी भगवत प्राप्ति होगी। हनुमान जी, मैं आपका रिएक्शन चाहूंगा, आपकी प्रतिक्रिया चाहूंगा।
जी देखिए, दीपावली कार्तिक महीने की अमावस्या तिथि को मनाई जाती है। घनघोर अंधेरा होता है, सूर्य ग्रह नीच के होते हैं और उनके साथ नीच के सूर्य के साथ चंद्रमा युति कर रहा होता है।
जी। हम्म। जी।
मतलब बहुत ही विकट स्थिति होती है, आपके भीतर का प्रकाश बेहद कमजोर होता है।
हम्म।
इसीलिए इस दिन प्रकाश किया जाता है कि आपके भीतर का प्रकाश, सकारात्मक ऊर्जा और मजबूत हो। और मांस भक्षण करके, मदिरा पान करके, अश्लीलता के दर्शन करके आप मंगल को नकारात्मक कर रहे होते हैं, सूर्य को और ज्यादा कमजोर कर रहे होते हैं, राहु के नकारात्मक प्रभाव को और बल दे रहे होते हैं। फलस्वरूप आपका चंद्रमा बिल्कुल खराब हो जाता है और आप मनोरोगी हो सकते हैं, तनावग्रस्त हो सकते हैं, घर में विवाद होंगे, माता का स्वास्थ्य प्रतिकूल हो सकता है। यानी इतनी सारी खराबियां आ सकती हैं। ये अब आप देख लीजिए कि आपको एक दिन का एक फर्जी एंजॉयमेंट चाहिए।